नमस्कार प्यारे साथियों, मैं अंकित कुमार आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Examcart Live पर। तो आज है 22 अक्टूबर और देखेंगे आज के कौन से Current Affairs जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। उससे पहले as always I would like to tell you, ये रैपिड सीरीज है, आप सभी के एग्जाम में इससे बहुत ही अच्छा कंटेंट आपको देखने को मिलेगा। सैंपल PDF आपको वेबसाइट पे मिल जाएंगे। अगर आप इस इन बुक्स को वेबसाइट से खरीदोगे तो आपको 35% का डिस्काउंट मिल जाएगा। अगर आप मेरे नाम का कोड यूज़ करोगे तो आप इसमें 10% और ऐड कर दीजिए, यानी अब मिल जाएगा आपको 45% का डिस्काउंट। अब 45% का जब आपको ये डिस्काउंट मिल जाएगा तो इन बुक्स की जो कॉस्ट रह जाएगी वो सिर्फ और सिर्फ रह जाएगी 684 रुपीज़ रह जाएगी। कितनी रह जाएगी? सिर्फ और सिर्फ 684। तो छः सौ चौरासी रुपये में आपको छः किताबें मिल जाएंगी, जिसमें एक इकोनॉमिक्स की है, एक राज व्यवस्था यानी पॉलिटी, एक हिस्ट्री, साइंस, ज्योग्राफी और ईवीएस है और साइंस एंड टेक्नोलॉजी है। तो बढ़ेंगे अब आपके अगले क्वेश्चन की ओर जो इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। देखिए, हाल ही में आप लोग अच्छे से जानते हो कि रसिया और यूक्रेन इन दोनों के बीच में बहुत ही तनावपूर्ण स्थिति बनी हुई है अभी भी। युद्ध तो एक तरीके से आप कह सकते हो खत्म हो भी चुका है और नहीं भी हो चुका है, क्योंकि हाल ही में रसिया यानी कि व्लादिमीर पुतिन जो वहां के राष्ट्रपति हैं, उन्होंने यूक्रेन में चार क्षेत्रों को कब्जाने का दावा किया, यानी उन्होंने इस बात का दावा किया कि अब यूक्रेन के जो चार क्षेत्र हैं वो हमारे कब्जे में हैं। भाई जब उनके कब्जे में हो गए चार क्षेत्र तो फिर वहां पर लगा दिया है उन्होंने हाल ही में अब मार्शल लॉ। मार्शल लॉ यानी कि लगा दिया है वहां पे सैन्य शासन। तो अब यहां पे आपसे क्वेश्चन ये है कि रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने किस देश के चार क्षेत्रों में मार्शल लॉ की घोषणा की है जिन पर रूस ने कब्जा कर लिया था, तो वो कौन से कौन से हैं? तो आप देखना यूक्रेन के वो चार क्षेत्र हैं, अब कौन से कौन से हैं ये डिटेल में देखते हैं। तो आंसर उसका वन का डी हो गया, यानी कि यूक्रेन हो गया। देखिए लुहांस्क, डोनेस्टक, जापोरिजिया और खेरसान, ये चार वो जगह हैं जिन पर यूक्रेन ने, यूक्रेन के वो क्षेत्र हैं जिन पर रसिया ने अपना दावा सिद्ध कर दिया है और वहां पे मार्शल लॉ भी लगा दिया है। ठीक है, बात करेंगे यूक्रेन की राजधानी की, तो यूक्रेन की राजधानी कीव है और रसिया की राजधानी मॉस्को है। आगे देखेंगे, यहां आपसे पूछा गया है, देखिए अभी कुछ दिन पहले ही यहां ब्रिटेन की प्राइम मिनिस्टर बनी थी लिज ट्रस। अब लिज ट्रस ने दे दिया भाई इस्तीफा, क्योंकि इनकी जो पॉलिसी थी वो काफी क्रिटिसिज्म का फेस कर रही थी, काफी आलोचना का सामना कर रही थी। इसी के चलते इन्होंने क्या किया है कि, और इन्होंने कुछ ऐसी पॉलिसी बनाई थी जिनमें टैक्स की कटौती के लिए बोला गया था, बट सी They are unable to do do that. So अब इन्होंने क्या कर दिया है कि सब इतना विरोध देखते हुए इन्होंने अपने त्याग पद से क्या दे दिया है, इन्होंने इस्तीफा दे दिया है। तो बेसिकली पूछा है कि ये किस देश की प्रधानमंत्री थी, तो ये ब्रिटेन की थी। याद रखना, प्रधानमंत्री के रूप में लिज ट्रेस ऐसी प्रधानमंत्री रही जिनका सबसे कम कार्यकाल रहा है, सबसे कम कार्यकाल रहा है इनका, ठीक है, ध्यान रहना इस बात का। तो ये है भाई कंजर्व, और ये इनकी पार्टी अगर आपसे पूछ ले किससे संबंध रखती हैं तो ये कंजर्वेटिव पार्टी से हैं। लिज ट्रस नाम है। गुरुवार को ब्रिटेन के पीएम के पद से इन्होंने क्या दे दिया है, इस्तीफा दे दिया है, ठीक है। और कार्यकाल की बात करोगे तो 44 दिनों का इनका कार्यकाल था और ब्रिटेन के किसी प्रधानमंत्री के रूप में अब तक का सबसे छोटा कार्यकाल है ये। तो अपने आप में काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाता है ये। The next question one is कि one health joint plan of action कितनी संस्थाओं द्वारा मिलकर लॉन्च किया गया है? क्या ये चार हैं, क्या ये पांच हैं, ये कितनी है? आपको इसका क्लियर आंसर होना चाहिए। मैं आपको बता देता हूं इसकी कितनी है, चार। इसका क्या हो जाएगा बेटा, आंसर हो जाएगा करेक्ट, कितना, फोर हो जाएगा, ठीक है। 2022 से 26 तक का है। इसमें बात करोगे अगर आप one health joint plan action को चार संस्थाओं द्वारा 2022 से 26 के लिए तैयार किया गया है। क्लियर है, कब तक के लिए किया गया है तैयार, तो 26 तक के लिए तैयार किया गया है, ठीक है। अब यहां पे आप एक बात समझिए कि ये कितनी संस्थाओं ने, कितनी संस्थाओं ने मिलकर इसको जो है लॉन्च किया है, ठीक है। तो अब ध्यान रखना आप लोग, पहला कौन सा है इसमें, Food and Agriculture Organization of the United Nation, दूसरा है United Nations Environment Programme, World Health Organization, ठीक है, और World World Organization of Animal Health. Okay, आगे देखते हैं आगे क्या दिया है। यहां पे दिया हुआ है आपको, इन्होंने मिलके तो इसको जारी किया है, ठीक है। अब इनका काम क्या है, तो इंसानों, जानवरों, पौधों और पर्यावरण के खतरों को ये कम करेंगे, ठीक है। इस प्लान के तहत पे ये काम करेंगे। सिस्टम और क्षमताओं के स्वास्थ्य के लिहाज से एक साथ लाया गया है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, क्लियर है। अगला पॉइंट आपको फिर, अब यहाँ पे मैंने आपको बताया है, यहाँ पे मैंने आपको बताया है, यहाँ पे क्लियर सब समझ लो आप। देखिए यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम यानी कि यूएन, यूएनईपी इसको शॉर्ट में बोलते हैं। यहां से अगर आपसे पूछ ले कि यूएनईपी की स्थापना कब हुई थी, तो 1972 में। इसका मुख्यालय है नैरोबी में, ठीक है। वहीं आपसे पूछा जाए Food and Agriculture Organization, Food and Agriculture Organization, इसकी स्थापना हुई थी तो 16 अक्टूबर 1945 में, मुख्यालय इसका रोम इटली में है।
वहीं वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की बात करोगे तो स्थापना 1948 में और मुख्यालय इसका जेनेवा स्विट्जरलैंड में हो जाएगा। वहीं बात करोगे अगर आप World Organisation for Animal Health तो ये हो जाएगा 25 जनवरी 1924, मुख्यालय हो जाएगा इसका पेरिस फ्रांस में। आगे देखिए आपसे पूछा गया है according to the climate transparency report 2022 India has lost how many billions US dollar in income in the services, manufacturing, agriculture and construction sectors in 2021 due to extreme heat. यानी कि जलवायु पारदर्शिता रिपोर्ट 2022 के अनुसार 2021 में अत्यधिक गर्मी के कारण विनिर्माण, कृषि और निर्माण क्षेत्र में कितने बिलियन डॉलर का नुकसान हुआ है? तो आप ध्यान रखना इसका करेक्ट आंसर होगा 159 बिलियन डॉलर। क्लियर है, कितना है? 159 billion dollar is the correct answer. Now अब देखिए ये कितना अच्छा क्वेश्चन है, indigenous unmanned aerial vehicle UAV, okay, Rustom 2 is expected to complete all user trials by when. यानी आपसे पूछा गया है स्वदेशी मानव रहित हवाई वाहन यूएवी रुस्तम 2 कब तक सभी उपयोगकर्ता परीक्षा परीक्षण पूरा करने की उम्मीद है। आपको क्वेश्चन बहुत ही प्यारे तरीके से पूछा गया है, तो आप लोग ध्यान रखना इसका जो करने का लक्ष्य रखा गया है वो 2023 तक रखा गया है, ठीक है। वहीं आप ये भी ध्यान रखना मानव रहित हवाई वाहन कौन सा है, यूएवी रुस्तम 2 अगस्त 2022 तक सभी उपयोगकर्ता परीक्षा पूरा कर लेंगे, इसके सभी उपयोगकर्ता जो है परीक्षण पूरा करने की उम्मीद है। वहीं देखो आगे देखो, यह एक है क्या है, तो एक मीडियम एल्टीट्यूड लॉन्ग एंड्योरेंस, ठीक है, यानी कि मेल, इसका फुल फॉर्म पूछ लेते हैं कभी कभी लोग, यूएवी है। रुस्तम 2 को रक्षा अनुसंधान यानी डीआरडीओ, ठीक है, की एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एस्टेब्लिशमेंट बेंगलुरु द्वारा डिजाइन और विकसित किया गया है, ठीक है, बिल्कुल दिक्कत नहीं होनी चाहिए आपको इन क्वेश्चंस में। अब देखते हैं आगे, क्वेश्चन नंबर 6 है जिसमें आपसे पूछा गया है the government has selected the, the government has selected the destinations of how many states to launch Swadesh Darshan 2। सरकार ने स्वदेश दर्शन 2 को लॉन्च करने के लिए कितने राज्यों के गंतव्यों को चुना है? तो आप ध्यान रखना इसका करेक्ट आंसर है 15 राज्यों के गंतव्यों को चुना हुआ है। क्लियर है? नाउ आगे देखते हैं, पहली बार किस देश के उत्पाद ने अपने मादक पेय निहोन्सु सेक भौगोलिक संकेत टैग प्राप्त करने के लिए एक आवेदन दायर किया है? चीन, जापान, ताइवान या फिर वियतनाम। तो जापान है इसका करेक्ट आंसर।
देखिए, जापान की राजधानी की बात करोगे तो टोक्यो है, मुद्रा की बात करोगे तो येन है, चीन की राजधानी बीजिंग है और मुद्रा युआन है। ये इंपॉर्टेंट है सब। ये मैं आपको ये बातें देखो मैं बार बार नहीं बताऊंगा, ये इंपॉर्टेंट है, इन चीज़ों को आप खुद ही आप लोग नोट करते रहा करो। ताइवान की बात करोगे राजधानी ताइपेन है और डॉलर इसका ताइवानी डॉलर है, ठीक है। वियतनाम राजधानी हनोई है, मुद्रा डोंग है। ये सभी इंपॉर्टेंट है, बार बार नहीं बताऊंगा आपको ये चीज़। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर एट में आपसे पूछा गया है कौन सा देश एशियाई फुटबॉल परिसंघ यानी कि एएफसी एशियाई कप 2023 की मेजबानी करेगा, ठीक है। तो आप ध्यान रखना कतर करेगा। क्लियर है, क्लियर इतनी बात। देखिए एशियाई फुटबॉल परिसंघ की स्थापना की बात करोगे तो 8 मई 1948 को होती है, मुख्यालय इसका मलेशिया कुआलालंपुर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन, जेपी मॉर्गन के कंट्री हेड ऑफ इंडिया के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो आंसर है कौस्तुभ कुलकर्णी को किया गया है, ठीक है। ध्यान रखना ये एक अमेरिका बेस्ड कंपनी है। कौन सी है? अमेरिका बेस्ड कंपनी है। क्वेश्चन नंबर टेन बहुत ही प्यारा है जिसमें आपसे पूछा गया है कौन सा बासमती चावल ब्रांड विश्व का नंबर वन बासमती बन गया है? तो India Gate is the correct answer. Important current affair जो वन लाइनर के फॉर्म में हम रिवाइज करते हैं, डेली देखते हैं। हार्वेस्ट फेस्टिवल कट बिहुर किस राज्य में? असम में, मैंने बताया था अभी आपको आ, लास्ट वीडियो में। किस देश में सारंग का, ये देखो इंपोर्टेंट है सारे, किस देश में सारंग का आठवां संस्करण भारतीय दूतावास का एक वार्षिक प्रमुख सांस्कृतिक कार्यक्रम आयोजित किया गया? तो दक्षिण कोरिया में, ध्यान रखना आप लोग। यहां आपसे पूछा गया है कि अंडर 23 विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में पदक जीतने वाले पहले भारतीय कौन हैं? साजन भनवाल। आगे आपसे पूछा गया है कौन सी राज्य सरकार संपूर्ण टैक्सी उद्योग के लिए साझा ऐप लॉन्च करेगी? तो गोवा। वन सांख्यिकी दिवस कब मनाया जाता है? तो 20 अक्टूबर को मनाया जाता है। विश्व ऑस्टियोपोरोसिस दिवस कब मनाया जाता है? तो 20 अक्टूबर को मनाया जाता है। क्लियर है? आगे आपसे पूछा गया है खेलो इंडिया यूथ गेम 2022 किस राज्य में आयोजित किए जाएंगे? मध्य प्रदेश में। फ्रीडम हाउस की एक रिपोर्ट के अनुसार भारत का इंटरनेट फ्रीडम स्कोर क्या है? 51। आगे आपसे पूछा गया है वर्ल्ड स्पाइस कांग्रेस का चौदहवां संस्करण कहां आयोजित किया जाएगा? तो नवी मुंबई में। मध्य प्रदेश सरकार किस मंदिर के पास मेघदूत वन विकसित करेगी? तो महाकाल मंदिर के पास में। वहीं क्वेश्चन नंबर 11 है, आपसे पूछा गया है कि मिशन स्कूल ऑफ एक्सीलेंस का शुभारंभ किस राज्य में किया जाएगा? तो गुजरात में किया जाएगा। गुजरात में डिफेंस एक्सपो भी हुआ है, छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल भी अभी हुए हैं, छत्तीस और नेशनल गेम्स में मैं आपको एक सेपरेट वीडियो अलग बना के देने वाला हूं। तो ये थे आज के Current Affairs जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। भर्तीपुर वेबसाइट आप विजिट करिए हमारी जितने भी एग्जाम के नोटिफिकेशंस हैं उनके, उनसे संबंधित डिटेल के लिए ब्लॉग पढ़िए वहाँ पे जाकर के आप, ठीक है। काफ़ी डिटेल में सारी चीज़ों को आपको समझाया गया है जिससे आपको एक सही गाइडेंस मिलेगा, ठीक है। टेलीग्राम नोटिफिकेशंस के लिए और बाकी आपको PDF वगैरह मेरी जो वीडियो होती है इन सब की कहाँ मिल जाएंगी, Examcart Live 2 आपको एक टेलीग्राम चैनल है हमारा, आप उस पर जुड़िएगा। तो ये था आज का वीडियो, मिलते हैं आपसे कल की वीडियो में। Thank you, thank you very much.